देश की राजधानी दिल्ली की सीमाओं पर किसानों का आंदोलन लगातार जारी है। किसान संगठन केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में लाए गए कृषि कानून का विरोध कर रहे हैं। किसान संगठनों के बीच अब तक की बातचीत में कोई हल नहीं निकल पाया है। ऐसे में किसान संगठनों के मुखियाओं ने एक दिवसीय अनशन भी किया था, जिसका कोई भी असर सरकार पर नहीं दिखा। ऐसे में ठिठुरती सर्दी में अपनी बात मनवाने और तीनों कृषि बिलों को रद्द करवाने के लिए किसान चार दिन से अनशन पर बैठे हुए हैं। जब BCN NEWS के संवाददाता ब्रजेश कुमार ने किसानों से बात की तो उन्होंने बताया कि हम लोग अपना धरना शांतिपूर्वक कर रहे हैं और इमरजेंसी सेवा के लिए हम हर तरह से प्रशासन के साथ हैं। उसके लिए हम सड़क खोले हुए हैं, लेकिन नेशनल हाईवे का रोड हम ब्लॉक किए हुए हैं और यह तभी खुलेगा जब हमारी मांगे पूरी होगी। वहीं नेशनल मीडिया केंद्र सरकार से मिलकर देश में यह खबर फैला रही है कि चिल्ला बॉर्डर से किसान जा चुके हैं और सरकार को अपना समर्थन दे दिया है, जिसके लिए हम नेशनल मीडिया का बहिष्कार करते हैं। किसानों ने सरकार को कड़ी चेतावनी देते हुए कहा कि जब तक तीनों कृषि बिल वापस नहीं होते तब तक हम धरने से नहीं उठेंगे, चाहे कपकपाती सर्दी से हमारी जान ही क्यों ना चली जाए। हालांकि अभी तक 11 किसानों की मौत इस धरने से हो चुकी है। अब देखते हैं कि किसानों की मांग सरकार मानती है या यूं ही किसान अपनी बात मनवाने के लिए धरने पर बैठे रहेंगे। और क्या कुछ कहा डॉक्टर तरुण शर्मा, प्रदेश उपाध्यक्ष भारतीय किसान यूनियन भारू ने, देखिए हमारी खास रिपोर्ट में। दिल्ली के चिलरा बॉर्डर से BCN NEWS के लिए ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।